नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का मकसद यह है कि जो मैंने इससे पहले जो मेरा सेकंड लास्ट वीडियो था कि how to study materia medica, जिसके अंदर मैंने आप लोगों की एक समस्या का निदान करा था कि मेडिसिन को किस तरह से पढ़ना है और कितने इंफ्रास्ट्रक्चर उसका कैसे तैयार करना है, जिससे कि हम उसको पढ़ने के बाद हम भूल ना पाएँ और सबसे बड़ी चीज़ हमें उसे रटना ना पड़े, हम सिर्फ उसको समझें और एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे दिमाग में तैयार हो जिससे कि उस मेडिसिन को हम मरते दम तक नहीं भूल पाएँ। आप लोगों ने इस वीडियो को बहुत पसंद करा, उसका जो लिंक है ऊपर कार्ड में मैं दे दूंगा, आप प्लीज़ उसको जाकर देखिए अगर आपने नहीं देखा है तो। दोस्तों ये उसी संबंध में है। उसके अंदर जो इंफ्रास्ट्रक्चर वाले मैंने पॉइंट बताए थे, उन पॉइंट्स के अंदर से लास्ट पॉइंट था कि try to understand the pace of the medication. ये वीडियो उसी बारे में है कि what is the pace of medication, pace of a medicine, pace of a remedy, कि रेमेडी का पेस क्या है, उसको अगर हम अच्छे से समझ लेंगे तो वो हमको उस मेडिसिन को एक करेक्ट पेशेंट में, करेक्ट सिचुएशन में यूज़ करने में मदद करता है। अब pace ऑफ द मेडिकेशन में के आपको मैं एग्जांपल देता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल एकोनाइट, बेलेडोना। हम मैं अगर आपसे पूछूं कि whether aconite and belladonna are short acting और लॉन्ग एक्टिंग, तो आप फट से बोलोगे कि नहीं सर, ये तो एकदम शॉर्ट एक्टिंग मेडिसिन है। क्यों? क्योंकि एकोनाइट और बेलेडोना दोनों के अंदर इन्फ्लेमेशन की फर्स्ट स्टेज की बात करी गई है। अब यहाँ पे मैं एक बार शॉर्ट में आपको बताने जा, बता, बताना चाहता हूँ कि जो चार स्टेजेस इन्फ्लेमेशन की हमको बताई गई थी, हम उन चारों स्टेज के ऊपर एक एक मेडिसिन को सेट करेंगे और उसके बाद आपको समझ में आएगा कि what is the pace of a medicine, कि मेडिसिन के पेस से मेरा क्या तात्पर्य है। जैसे कि फर्स्ट स्टेज इन्फ्लेमेशन की फर्स्ट स्टेज के अंदर वेस्कुलर या आर्टीरियल एक्साइटमेंट होता है, जिसके अंदर रेडनेस होती है, हीट होती है और पेन होता है। ये फर्स्ट स्टेज है। जो सेकंड स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन की होती है उसके अंदर इन्फ्लेमेशन जब एक कदम और आगे आता है तो उसके अंदर आपको बहुत ही बहुत ही बहुत ही हल्का सा इफ्यूजन मिलेगा। इन that stage तब भी सिस्टम जो है वस्कुलर एक्साइटमेंट में ही रहता है, तब भी रेडनेस होती है, हीट होता है, पेन होता है और सेंसिटिविटी होती है। बट एकदम फर्स्ट स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन से सेकेंड स्टेज में ये सारी चीज़ें थोड़ी सबसाइड हो जाती हैं।
The third stage of inflammation, what it is? It is the state of effusion. कि जब तीसरी स्टेज के अंदर इन्फ्लेमेशन होता है तो वहाँ पे सूजन उतरने के बाद कुछ, अ, सूजन चढ़, चढ़ना चालू होती है। एकदम से सूजन तो नहीं होती, कभी हमको चोट लगती है इन्फ्लेमेशन में, शुरू में स्वेलिंग नहीं होती, शुरू में फर्स्ट स्टेज में बहुत ज़्यादा हीट होती है, रेडनेस होती है। सेकंड स्टेज में वो ही हीट और रेडनेस और पेन थोड़ा सा बियरेबल फॉर्म में आता है। थर्ड स्टेज में एफ्यूजन मतलब सूजन आनी चालू होती है। And this is what is known as the third stage of inflammation, जिसके अंदर सीरस, म्यूकस या किसी भी पैरेन्काइमल ऑर्गन के अंदर स्वेलिंग आ जाती है, पानी भर जाता है। And fourth stage of inflammation की वो जो इफ्यूजन है उसके अंदर सपुरेशन हो गया, मतलब वो पकने लगा, पस बन गया। And the fifth stage is the stage of resolution. तो अब फिफ्थ को छोड़ दें, रिजोल्यूशन की बात हम नहीं करेंगे। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ पे मैं आपको एक एक मेडिसिन रख के बताऊंगा, तो आपके दिमाग में कंसेप्ट समझ में आएगा कि what is the pace of the medication. Aconite, aconite first stage of inflammation. Aconite के अंदर हर जगह लिखा है plethora, arterial excitement, plethoric person, full blooded patient. तो ये aconite, aconite represent and indicated only in the first stage of inflammation, जब ये हीट, पेन, रेडनेस, टेंशन बहुत ज़्यादा है, टेंशन की नोट है एकोनाइट का। सेकेंड स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन में इंडिकेटेड मेडिसिन है बेलाडोना। बेलाडोना के अंदर साफ ड्रग पिक्चर में लिखा है कि जो फोर साइन ऑफ इन्फ्लेमेशन है वो चारों होते हैं, हीट होता है, पेन होता है, रेडनेस होता है और लॉस ऑफ फंक्शन। तो बेलाडोना यहाँ पे इंडिकेटेड है, बट बेलाडोना और एकोनाइट के बीच का डिस्टिंक्शन क्या है कि आर्टीरियल एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा चरम पे होता है एकोनाइट में, बेलाडोना में भी आर्टीरियल एक्साइटमेंट है, हाइपरेमिया है ऑफ वस्कुलर सिस्टम, बट वो एकोनाइट से कम होता है पर होता है, ठीक है ना। तो ये बेलाडोना, तो फर्स्ट स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन शुरू ही शुरू हुआ, यहाँ पे एकोनाइट आ गई। सेकंड स्टेज में बेलाडोना आ गई। अब यहाँ गौर से देखोगे तो एकोनाइट का जो टाइम होता है वो बहुत शॉर्ट बताया है, मतलब अगर आपको पेशेंट उस स्टेज के अंदर फंस रहा है आपके सामने, आपके सामने आ गया तो आप एकोनाइट दे सकते हो, अदरवाइज ये लेट आएगा पेशेंट तो आप एकोनाइट नहीं दोगे, तो उसको आप थोड़े से लेटर पीरियड में आपके पास आएगा तो आप यहाँ पे बेलाडोना दोगे। समझ रहे हो आप मेरी बात? यहाँ पे हमने बेलाडोना दी, तो यहाँ पे क्या पता चल रहा है कि एकोनाइट का जो pace है वो बहुत ज़्यादा फास्ट है, ये बहुत ज़्यादा रैपिडिटी के साथ काम करती है, मतलब ये फास्ट एक्टिंग है और इसी के साथ साथ सुपरफिशियली एक्टिंग है। मेरी बात समझिए, अभी ये मैं कंसेप्ट आगे क्लियर करता हूँ। उसके बाद आती है बेलाडोना कि वो पेशेंट इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स आने के कुछ घंटों बाद हमारे पकड़ में आया, तो एकोनाइट का स्टेज जा चुका था, अब वो बेलाडोना में आ गया। थर्ड स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन, कब इफ्यूजन की बात कर रहा हूँ, ये दोनों पास आउट हो चुके हैं। वो मेरे पास इफ्यूजन के केस में आया, इफ्यूजन हो चुका है।
प्लूरिसी के अंदर, लंग्स के अंदर प्लूरल मेम्ब्रेन में पानी भरा है, पेरिटोनाइटिस में पेट में पानी भरा है, मेनिंजाइटिस में हेड में पानी भरा है। तो इफ्यूजन के लिए एक एग्जाम्पल, दो मेडिसिन के एग्जाम्पल हैं, एक ब्राइनिया है, एक एपिस है, आप दोनों में से किसी को भी पकड़ लो। तो ये third stage of inflammation. Fourth stage मैंने क्या बताया कि पानी में पस पड़ गया, hepar sulph silicea, silicea and hepar sulph. तो फर्स्ट स्टेज में एकोनाइट, सेकंड स्टेज में बेलाडोना, थर्ड स्टेज में एपिस या फिर ब्राइनिया, ब्राइनिया रखते हैं ज़्यादा बेटर है। एंड फोर्थ, फोर्थ स्टेज के अंदर हिपर सल्फ एंड साइलिशिया, ठीक है ना। और फिफ्थ स्टेज पे भी होम्योपैथी में बता, दवा बताई है। फिफ्थ स्टेज कौन सी थी? फिफ्थ स्टेज थी stage of resolution. Calcarea sulph, calcarea sulph में साफ लिखा है कि जब फोड़ा बन के पक के फूट गया है और एक छेद बन चुका है, जब उसके पस ने एक वेंट मतलब आउटर वर्ल्ड में जाने के लिए एक रास्ता ढूंढ लिया है, उस स्टेज की दवा है कैल्केरिया सल्फ। और कैल्केरिया सल्फ की स्टेज तक आते आते हम ये उम्मीद करते हैं कि भाई ये जो क्या है कि पस डिस्चार्ज हो जाएगा और एक दिन ये फोड़ा जो है वो सूख के जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तो अब आप यहाँ पे गौर से अगर आप देखेंगे तो ये जो मैंने चार मेडिसिन आपको बताई हैं, aconite, belladonna, bryonia, hepar sulph, silicea and calcarea sulph, यहाँ पे आप गौर से देखेंगे तो इनके पेस में आपको फ़र्क दिखेगा। जिस तरह से इनके खुद के पेस में ड्रग पिक्चर में फ़र्क है कि एकोनाइट कैसा है, aconite is like just like a thunder storm, बताया ना कि aconite is just like a storm, जैसे स्ट्रॉम मतलब तूफान आता है, बस कुछ मिनटों के लिए आता है, वो शहर में तबाही करता है and passes away. In the same way aconite की कंप्लेंट बहुत तेजी से आएंगी, बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए रहेंगी, पर बहुत ही ज़्यादा आतंक मचाने के बाद वो पास अवे हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमको पता चल रहा है कि एकोनाइट का पेस होता है रैपिड, ऐसी कंप्लेंट जो बहुत ही सुपर एक्यूट हैं, सुपर, सुपर शॉर्ट ड्यूरेशन की हैं। तो यहाँ पे हमको पेस दिख रहा है ना मेडिसिन का। अब एक चीज़ समझिए कि जितनी रैपिड, जितनी शॉर्ट मतलब कंप्लेंट रहेगी, पेस जितना ज़्यादा होगा वो उतना सुपरफिशियली काम करेगी। तो aconite is not indicated for the deep seated disorder. ऐसी बीमारियों के लिए एकोनाइट नहीं इंडिकेटेड है जो कि वाइटलिटी के अंदर, वाइटल फोर्स में डीप सीटेड बीमारियों पे काम करेगी, नहीं करेगी, क्योंकि इसका पेस कैसा है, इसका पेस है फास्ट है और superficial है, जो फास्ट है और superficial है। और दूसरी तरफ फास्ट और superficial का मतलब उथली, उथली मतलब ये बॉडी के अंदर वाइटल फोर्स में सुपरफिशियली अफेक्ट करेगी बीमारियों को, ये ऐसा नहीं है कि बहुत डीप सीटेड डिसऑर्डर को सही कर देगी। तो ये एकोनाइट था। और एकोनाइट का बिल्कुल अपोजिट अपन ने साइलिशिया और हिपर सल्फ रखा था। तो वो अब एक फोड़े के अंदर या फिर एक इन्फ्लेमेशन में पस कब बढ़ेगा, कब बनेगा भाई? पस तब बनेगा जब महीनों तक प्रॉब्लम परसिस्ट करेगी।
लीवर एब्सेस बनते हैं लोगों को, हिपैटिक एब्सेस होते हैं, लंग्स एब्सेस होते हैं। तो वो एब्सेस कहाँ से आया? बेसिकली वहाँ पे फर्स्ट स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन कभी तो चालू हुई थी, और जब वो कई समय तक, बहुत लंबे समय तक वो रिजॉल्व नहीं होती तो वो क्रॉनिसिटी के कारण अल्टीमेटली बहुत लेट वहाँ पे एब्सेस बनता है, या फिर late fourth stage of inflammation आती है पस फॉर्मेशन की। तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, यहाँ पे कौन सी मेडिसिन आ रही है? यहाँ पे साइलीशिया जैसी मेडिसिन आ रही है। साइलीशिया मेडि-, अब साइलीशिया का इस बीमारी से अगर हम चित्रण को बिठाएं तो ये बीमारी के अंदर ये फोर्थ स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन कब आई? ये महीनों के बाद आई। मतलब बीमारी जो है ये बहुत लंबे समय तक टिकी रही, मेंटेन रही, मतलब स्लगिश डिसऑर्डर। स्लगिश, एक तरफ एकोनाइट फास्ट था तो ये slow, slowly progressing disease. All the diseases, all the medicine which have the slowness in their action, वो धीरे काम करती हैं, वो सारी की सारी क्रॉनिक कंप्लेंट में इंडिकेटेड होती हैं, and that is why those medicine is known as the deep acting medication, deep acting medication. तो यहाँ पे मैं पेस ऑफ द मेडिकेशन से आपको यही बताना चाहता हूँ कि ऐसी कंप्लेंट जो एकदम एक्यूट है, एकदम एक्यूटली आई, पेशेंट की बारह बजाई और एक्यूटली निकल गई तूफान की तरह, तो यहाँ पे जो मेडिसिन लगेगी वो हमको ऐसी लगेगी कि जिसका पेस, जिसका काम करने का मैनर बहुत फास्ट हो। अब क्योंकि उसका काम करने का मैनर फास्ट होगा और ये एक्यूट कंप्लेंट है तो कुछ भी डीप सीटेड डिसऑर्डर नहीं है इकोनॉमी में। मतलब उसको कुछ भी हुआ, धूप लग गई एकोनाइट के पेशेंट को, उसको दस्त लग गए, उसकी बारह बज गई पूरी की तरह एब्डोमिनल इन्फ्लेमेशन में, और ये चीज़ें बस एक डेढ़ दिन के अंदर खत्म हो गई है। आई उसकी बारह बजी और वो निकल गया एकोनाइट। तो जो ऐसी मेडिसिन जिनका पेस फास्ट होगा वो सब superficial acting होंगी, उनसे आप बहुत ज़्यादा क्रॉनिक डीप सीटेड डिसऑर्डर को आप नहीं संभाल सकते। हाँ, क्रॉनिक रूमेटिज्म के पेशेंट को मौसम ठंडा होने की वजह से acute exacerbation of chronic disease जब होगा, आ रही है ऑर्गेनन की लाइन याद, acute exacerbation of chronic disease, तब आप ये हाई पेस और फास्ट पेस की मेडिसिन को एक्यूटली उसमें यूज कर सकते हो। मतलब कहने का उसके जॉइंट के अंदर ऑस्टियोआर्थराइटिस हो रहा था, वो बेसिकली था साइलिशिया का पेशेंट, क्योंकि उसकी बीमारी को बनने में दस साल लगे थे और दस साल के बाद ये पाँच साल से घूम रहा था एलोपैथी में, फिर ये पंद्रह साल की पीरियड के बाद मेरे पास आया। तो मेरे को क्या दिमाग में आया कि यार पंद्रह साल बीमारी को लगे, मतलब बीमारी का कहीं ना कहीं एक्साइटिंग कॉज और मेंटेनिंग कॉज सेम है, और इसी वजह से ये बीमारी के अंदर जो मेडिसिन लगेगी वो ऑब्वियसली मेरे को स्लो एक्टिंग मेडिसिन ढूंढनी पड़ेगी, क्योंकि मेडिसिन जितनी स्लो एक्ट करेगी वो उतनी डेप्थ तक जाएगी, मेडिसिन जितनी सुपरफिशियल एक्ट करेगी वो डेप्थ तक नहीं जाएगी, बस वो ऐसे चली जाएगी।
मेरी बात समझ रहे हैं आप? तो यही होता है pace of the medication कि जब भी हमारे पास एक मेडिसिन को हम पढ़ते हैं तो उस मेडिसिन को किस तरह की कंप्लेंट में उसका यूज़ करा गया, उससे हमको उसका pace पता चलता है काम करने का। और वही pace जो उसके अंदर, उसके ड्रग पिक्चर के अंदर चित्रण किया गया है, वैसे ही pace हमको एक पेशेंट के अंदर उस मेडिसिन के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए ढूंढना पड़ता है। तो ये मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि जब भी मेडिसिन का pace फास्ट होगा वो सिर्फ सुपरफिशियली एक्ट करेगी। उसके बाद मीडियम की बात करते हैं, और अब है ना, मीडियम क्या होगा? मीडियम होगा भाई ब्राइनिया की स्टेज, कि उसके अंदर थोड़ा बहुत इफ्यूजन हो रहा है, कुछ इन्फ्लेमेटरी के साइन भी हैं और इन्फ्लेमेशन के भी साइन है। तो ये एक अच्छी खासी, ये बहुत क्रॉनिक कंप्लेंट भी नहीं है पर ये एक्यूट भी नहीं बची। तो इसके अंदर जो मेडिसिन ब्राइनिया और एपिस जैसी इंडिकेटेड होंगी, ये मेडिसिन का जो pace होगा वो एकोनाइट जैसी मेडिसिन से थोड़ा सा स्लो होगा, बट साइलिशिया जैसी मेडिसिन से कम होगा। मतलब उसका जो सबसे तेज pace किसका है? एकोनाइट वाली मेडिसिन का, जो फर्स्ट स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन के लिए इंडिकेटेड है, एकोनाइट, बेलेडोना वगैरह वगैरह। उसका pace ज़्यादा था तो वो एकदम सुपरफिशियली काम करती थी। अब ब्राइनिया तक आते आते उसका pace थोड़ा सा कम हुआ, पर उसकी डेप्थ ऑफ एक्शन बढ़ गया, उसका डेप्थ ऑफ एक्शन बढ़ गया। और जब और ये मेडिसिन आगे चली और इन्फ्लेमेटरी जो मार्कर्स आगे चले, इन्फ्लेमेशन की स्टेज आगे चली, अब ये third fourth stage of inflammation आ गई, तो यहाँ पे आ जाएगी हिपर सल्फ और साइलिशिया जैसी मेडिसिन जिनका pace और स्लो है। यहाँ पे हम pace को कम करते जा रहे हैं, तो जिस तरह से मेडिसिन का pace कम होता जाएगा उसका डेप्थ ऑफ एक्शन बढ़ता जाएगा। कहने का मतलब जो मोस्ट deep acting medicine, पूरे देखिए मटेरिया मेडिका में सिर्फ एक मेडिसिन को बताया है जो इतनी deep acting है और इतनी स्लो एक्टिंग है और बहुत पावरफुल है, वो है silicea. Silicea is one of the best example कि सबसे ज़्यादा deep acting है साइलिशिया, और वो deep acting होने के कारण वो बहुत स्लो एक्टिंग है, उसका pace बहुत स्लो चलता है कि it requires a many decades, almost many decades, मतलब कई दशक लगते हैं एक पेशेंट को हार्ड कोर साइलिशिया की कंप्लेंट को डेवलप करने में। आप सोचिए, अब साइलिशिया कहाँ कहाँ पे इंडिकेटेड है भैया? Caries and necrosis of bones पे इंडिकेटेड है, क्रॉनिक ट्यूबरक्लोसिस के ऊपर इंडिकेटेड है, इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट के ऊपर इंडिकेटेड है, कॉन्ड्राइटिस मतलब कार्टिलेजेस के इन्फ्लेमेशन पे इंडिकेटेड है, बोन्स के इन्फ्लेमेशन पे इंडिकेटेड है। तो आप समझ सकते हो कि inflammation of bone is not the any phenomena which can happen within the one और टू इयर्स ऑफ पीरियड, नहीं, इसको सालों लगते हैं डेवलप होने में। तो साइलिशिया की कंप्लेंट कैसी हो गई? साइलिशिया की कंप्लेंट हो गई एकदम स्लो, एकदम sluggish disorder, lingering complaint, but In those lingering complaint जो मेडिसिन आई है साइलिशिया, वो उसके स्लो पेस की वजह से बहुत deep acting हो गई कि वो deep seated bony troubles, deep seated troubles in the economy, deep seated trouble in the vital force को एनिहिलेट करके उखाड़ के फेंक देती है। वहीं क्या ऐसी कंप्लेंट के लिए आप एकोनाइट बेलाडोना यूज करोगे? नहीं करोगे, क्योंकि उनका पेस बहुत फास्ट है। तो हमको एक पेशेंट की बीमारी के पेस से हमको मेडिसिन के पेस को सुपर इम्पोज करना पड़ता है, और मेडिसिन का पेस हम तब तक नहीं समझेंगे जब तक हम उस पॉइंट को कंसीडर नहीं करेंगे जो मैंने उस वीडियो में बताया था, जिसका ये लास्ट पॉइंट है कि कीप और try to understand the pace of the medicine. जब मेडिसिन को हम पढ़ रहे होते हैं तो उसका हमको पेस समझना पड़ता है, और ये इन्फ्लेमेशन के फिनोमिना से आप समझे होंगे कि मैं पेस से मतलब क्या बताना चाहता हूँ कि हर एक बीमारी के अंदर each and every disorder in, in the human body is a result of inflammation. आप एक ऐसा डिसऑर्डर बता दो जो बिना इन्फ्लेमेशन के पार्टिसिपेशन के कोई भी बीमारी हो जाए, कोई भी बीमारी नहीं, हर जगह इन्फ्लेमेशन होगा। सर्दी, नाक में सर्दी है, इन्फ्लेमेशन होगा। वही सर्दी अगर एकदम क्रॉनिक हो गई है तो भी इन्फ्लेमेशन होगा। एकदम एक्यूट कोल्ड के अंदर एकदम एक्यूट ठंडी हवा का झोंका लगा, जो ड्रॉट ऑफ कोल्ड एयर जो एकोनाइट में बार बार लिखा है, सर्दी हो गई, एकोनाइट दवा है, ठीक है। पर वही पेशेंट को क्रॉनिक साइनसाइटिस है, क्रॉनिक साइनसाइटिस कि उसको नाक की हड्डी वड्डी सब टेढ़ी हो गई, नेजल पॉलिप है, डीएनएस है, तो कहीं ना कहीं इस आदमी की दवा साइलिशिया होगी इन द क्रॉनिक केस। चीज एक है, साइट एक है, नाक ही साइट है, नाक ही के अंदर सारे फसाद चल रहे हैं, चीजें भी ऑलमोस्ट सेम हो रही है। बट पेशेंट ने बोला मेरे को पंद्रह साल से साइनसाइटिस है, मेरे को बैड स्मेल आती है नोज से, मेरे को सांस लेता हूँ तो मेरे को बुरा सा एक फ्रेगरेंस अपने को फील होता है, मेरे को पॉलिप और डीएनएस बताया है, मैं बहुत चिली पेशेंट हूँ, silicea chilly, most chilly patient, तब मैं साइलिशिया दूंगा। बट अगर कोई आदमी आया बोला सर मैं कल शाम को जा रहा था, बहुत ठंडी हवा थी, हवा लग गई, तब से मेरे को सर्दी हो गई, तो मैं एकोनाइट दूंगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने पेस ऑफ द डिजीज को पेस ऑफ द मेडिसिन के साथ सुपर इम्पोज करा और फिर मैंने मेडिसिन को एडमिनिस्टर करा। तो इसको कहते हैं पेस ऑफ द मेडिसिन को समझना, और एक अच्छी मटेरिया मेडिका समझने के लिए, एक अच्छा डॉक्टर समझने के लिए, और मोर ओवर पेशेंट की कंडीशन को अच्छे से समझने के लिए उसके अंदर भी आपको पेस ऑफ द डिजीज समझना पड़ेगा कि डिजीज किस पेस पे एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है, उसका पेस क्या है। अगर पेस एकदम फास्ट होगा, पेस मतलब पेस बॉलर होता है ना, बॉलिंग के अंदर बोलते हैं ना पेस बॉलर है स्पिनर है, उसको पेस मतलब पेस मतलब स्पीड। कि अगर बीमारी के अंदर ओवर ब्लेमिंग की स्पीड तेज होगी तो बीमारी बहुत सुपरफिशियल होगी, अगर बीमारी बहुत ज़्यादा डीप सीटेड स्लो होगी मतलब लिंगरिंग डिसऑर्डर, ऐसे डिसऑर्डर वो बहुत सालों से डेवलप हो रहा है तो उनको सालों लगा डेवलप होने में, तो फिर डेफिनेटली वो बीमारी बहुत डीप सीटेड होगी। और उस डीप सीटेड मेडिसिन का आप ये समझना क्यों ज़रूरी है कि भाई साहब डीप सीटेड बीमारी का आप सुपरफिशियल मेडिसिन से कुछ भी नहीं उखाड़ पाओगे। मेन चीज़ मैं यहाँ ये बताना चाहता हूँ, एक बार को एक्यूट स्टेज में क्रॉनिक मेडिसिन काम कर जाएगी। एक्यूट स्टेज है, एकदम एक्यूट कुछ हो रहा है, तुमको समझ में नहीं आई, तुमने क्रॉनिक दे दिया, वो चल जाएगा। An acute disorder can be handled with the chronic medication, but the chronic disorder, ऐसा मेडिसिन जिसके अंदर मेरे को स्लो पेस की deep acting medicine चुनना है, वो अगर आपने नहीं किया तो आप एक क्रॉनिक बीमारी का कुछ भी नहीं उखाड़ सकते एक्यूट और हाई पेस के, फास्ट पेस के मेडिकेशन से। तो दोस्तों ये था एक वीडियो जिसके अंदर बहुत ज़रूरी था आपको समझाना कि what is the pace of the medication और इसको कैसे मेडिसिन के पेस को समझना है। बहुत जल्दी अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होती है, तब तक के लिए नमस्कार।